बात बता रहे हैं। और अगर वो तुम लोग सीख लोगे तो कुछ भी भजन नहीं करोगे, भवसागर पार हो जाओगे। वो इतनी कीमती बात है। हम यहाँ साठ साल से हैं और पहले ये maan mandir डाकुओं का अड्डा था। यहाँ का नामी डाकू जहान था, बंटवारा करने आता था। बारह बारह बंदूकें हमारे सामने आ गई रात में। हम अकेले थे, लेकिन हमें कुछ नहीं हुआ, कोई हमारा बिगाड़ नहीं पाया और वो लोग मानगढ़ खाली कर गए। यहां तक कि अभी सखी शरण है, बैठे हैं पीछे, कई बार बाहर बंद कर गए। हम अकेले रहते थे, ये पानी लेके जाते थे सवेरे, साकर खोला उन्होंने। बहुत प्रयत्न किया, हमें आज तक एक चांटा भी नहीं लगा। यहां तक कि पहाड़ों की लड़ाई में हमको जहर दिया गया था। सबके बीच में यात्रा में हम जा रहे थे, हजारों लोग साथ में थे और सबके बीच में बोले त्रिवेणी का जल है, पीजिए महाराज। हमने उसको जैसे छुआ, पिया नहीं, वैसे लिया था कि बड़े कड़ुआपन से लगा, वहीं कुल्ला कर दिया और फिर उसके पास पानी लेकर के हमने वहां मुंह धोया और थोड़ी देर आगे हमको lecture देना था, हजारों लोग खड़े थे, माट गांव की बात है। चक्कर से आने लग गया, अगर एक घूंट भी पी लेते तो मर जाते।
और थोड़ी दूर जाकर के lecture दिया, उसी तरह से दिया। उस समय भी yamuna जी के बारे में बोलते थे हम। रात को वो आदमी यात्रा में बारह बजे रात को आँसू बहाते क्षमा मांगने आया। कहा कुछ नहीं, रोता खड़ा रहा। ये सब लोगों ने देखा, जितने लोग हमारे साथ थे, विष भी कुछ नहीं कर पाया हमारा। क्यों नहीं कर पाया? तुम सोचोगे भक्ति है, जप है, तप है, हम माला कभी करते नहीं, तपस्या करते नहीं, भक्ति है नहीं हमारे में। लेकिन आज तक अभी पाँच हजार आदमी आए थे मारने को, पिछले कुंभ के बाद यहाँ प्रेम सरोवर तक आ गए थे। और एक चांटा भी नहीं लगा पाया। उसका कारण क्या है? अभी जो हमको पिछले साल ये हार्ट बर्स्ट हो गया था और खून दिमाग तक गया, इसको क्लॉट कहते हैं, ब्रेन हेमरेज हो जाता, कुछ नहीं हुआ। बड़ी बड़ी आपत्तियाँ आई, आज तक कुछ नहीं हुआ। न चोर, न डाकू, न बदमाश, संसार का कोई आदमी हमारा बिगाड़ नहीं पाएगा। उसका कारण क्या है? हम तो गुम समझा रहे हैं। उसका कारण यह है कि हम किसी भी भक्त की निंदा नहीं करते हैं। कभी हमारे पास रहने वालों से पूछ लो, अनेक लोग हमारे पास रहते हैं, अलग-अलग गुरुओं के चेले हैं, किसी के गुरु की आज तक हमने निंदा नहीं किया। भक्तापराध हो जाता है और भक्तापराध हुआ कि सब भजन नष्ट हो जाता है। इस पाप से जो बच गया उसका काल भी कुछ नहीं बिगाड़ेगा।
भक्त ही लोग भक्त अपराध करते हैं। साधु साधु की बुरा, बुराई करता है, पंडित पंडित की बुराई करता है, कथा कहने वाले कथा की बुराई करते हैं। भक्तापराध करने के लिए कोई इंग्लैंड से, अमेरिका से आदमी नहीं आएगा। हम ही लोग आपस में बुराई करते हैं, एक की दूसरे से। जबकि एक दोहा गोसाई जी ने कहा है, तुलसी जाके बदन ते धोखे निकसत राम, वाके पग की पगतरी मेरे तन को चाम। जिसके मुंह से एक बार भी भगवान का नाम निकल गया, हमारे शरीर की चमड़ी काट करके उसके पांव का जूता बना दो, इसको भक्ति कहते हैं। ये उन्होंने खाली लिखा ही नहीं है, करके दिखाया। जब नाभाजी महाराज यहां आए थे braj में, तो उस समय सारे braj की साधुओं की रसोई दिया था भंडारा, सब चौरासी कोस के संत गए थे। बड़ी भारी पंगत हुई थी, सैकड़ों लोग परोस रहे थे। उस समय tulsidas जी यहीं थे vrindavan में, ज्ञान गुदड़ी में, जहां लिखा हुआ है tulsidas जी आए हैं, मंदिर है। लोगों ने कहा कि सब आए, tulsidas नहीं आए। लोग बुराई करने लग गए उनकी। नाभाजी महापुरुष हैं, वो समझ गए ये लोग गलत कर रहे हैं, बुराई कर रहे हैं। कोई तो कहता था अहंकारी हैं, कोई कहता है कुछ है, अपने अपने हिसाब से बोल रहे हैं सब लोग। वो सुनते रहे, बोले कुछ नहीं। सब लोग बड़े आश्चर्य में कि नाभाजी महाराज ने भंडारा किया, सारा braj आया, हजारों साधु आए, tulsidas नहीं आए। दिन भर पंगत चली।
शाम को रात के समय जब सब पंगत हो गई तो कंगलों के लिए, भिखमंगों के लिए लोग बांटते हैं। एक भिखमंगा भी हाथ फैला रहा था, हमको भी प्रसाद मिल जाए। जो बांटने वाला कोतवाल होता है साधुओं में, भंडारी समझो, उसने कहा तेरे पास पात्र है? खीर बट रही थी, उसने सिर हिला दिया। तो कैसे लेगा? पात्र ला। तो उन्होंने एक जूती उठा करके आगे कर दिया। तो उसने बड़ा क्रोध किया कोतवाल ने, खड़िया कहीं का, अरे कहीं जूता में प्रसाद पाते हैं भगवान का, चल यहां से। हल्ला किया उसने, अपमान किया और नहीं दिया। कुछ बूंदें पड़ी थी खीर की, टपक करके वो चाट करके चला गया। नाभा जी सुन रहे थे, ये हल्ला क्या है, ये क्यों हल्ला हो रहा है? बोले अरे एक कंगला आया है, जूता में प्रसाद लेता है। फिर उसको फटकारा गया, भगा दिया गया। अरे पकड़ो पकड़ो, वो tulsidas हैं, क्या किया तुमने? हैं? tulsidas इतनी बड़ी भूल करेंगे? वो tulsidas हैं, जाओ पकड़ो, क्षमा मांगो। जब तक लोग दौड़े वो चला गया, जाने कहां चला गया। उन्होंने कहा देखो जो उन्होंने लिखा है वो करके दिखाया है। तुलसी जाके मुखन ते धोखे निकसत राम, जिसके मुंह से भगवान का नाम धोखे भी निकल गया, उसका जूता हमारे शरीर से पवित्र है। लोग गए, जब तक चला गया था वो जाने कहां चला गया। तो भक्तों की निंदा न करो, न सुनो, न सोचो, सब भक्त हो तुम लोग। एक दूसरे की निंदा वो ऐसी है, वो ऐसा है, ये गंदी आदतें हैं। ये अगर नहीं करोगे तो तुम्हें काल भी नहीं कुछ करेगा, घोर संकट भी आएगा, तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं होगा। हमको एक उदाहरण, हम बैठे हैं, ये इलाज कराने गए थे, उसको क्या एंजियोग्राफी कहते हैं, हम तो जानते नहीं। डॉक्टर ने कहा एंजियोग्राफी कराओगे तो या तो ये अंधे हो जाएंगे या लकवा मार जाएगा, जन्म भर को हाथ पांव नहीं खिलेगा, या कोमा में चले जाएंगे। कोमा माने मर ही जाएंगे, बोलेंगे नहीं, शरीर पड़ा रहेगा। ये सब लोग थे वहां इलाज करा रहे थे। इन लोगों ने कहा कि भाई अगर अंधे भी हो जाएंगे बाबा तो दर्शन तो होता रहेगा, अगर कोमा में चले जाएंगे तो शरीर तो दिखाई पड़ेगा। कोमा वाला न हिलता है न डुलता है, मुर्दा सा पड़ा रहता है, तुम कर दो। तो उस डॉक्टर ने ऑपरेशन किया और वो अमेरिका के बहुत बड़े डॉक्टर हैं नीरज, वो इनके साढ़ू लगते हैं। वो आए थे, डॉक्टर ने कहा ऐसा ऑपरेशन हमने जिंदगी में नहीं किया, बेस्ट ऑपरेशन था। एक घंटे तक खुरचते रहे रास्ता बनाने के लिए और एक घंटे बाद ऑपरेशन हुआ। तो काल आया, लौट गया। ये सब क्यों है? ये इसलिए कि हम किसी की निंदा न करते हैं न सुनते हैं, किसी के भी गुरु संप्रदाय की निंदा विंदा नहीं करते। अगर ये बात तुम सीख लोगी तो काल भी तुम्हारा कुछ नहीं कर सकेगा। लेकिन ये बड़ा कठिन है।